एकुर नमस्ते, नमस्ते शर्मिला दिदी, एकुर नमस्ते, सभी का स्वागत है हिंदी सत्र में, तो एक्सराइस टू, अभ्यास दो, जिसमें के हम अपने आप को देखते हुए शरीर को देख रहे हैं, और शरीर के साथ जो मै का चैतन्य का इंटराक्शन है, उसको देखने का प्रयास कर रहे हैं, और इसी के आगे, हम ये भी देखेंगे, कि ये सब करते हुए, हम बाहर क्या हो रहा है, उसको भी देख सकते हैं, तो अभ्यास दो में, स्टेप एक में, हम मै के द्वारा, मै को और शरीर को देख रहे थे, हम ने देखने का प्रयास किया, कि मैं चैतन्य, मैं हूँ, शरीर भी है, और ये मुझे कैसे पता चलता है, कि मैं हूँ, क्यूंकि मैं अपने अंदर जो ख्रियाई चल रही है, उनको देख पाती हूँ, शरीर भी है, ये भी दिखाई देता है, क्यूंकि मैं शरीर में हो रही समवेदनाओं को देख पाती हूँ, पढ़ पाती हूँ, तो ये दोनों, दो distinct अलग-अलग वास्त विकताएं हैं, इसको हम देख रहे थे, step one में, step two में हमने देखा, कि ये जो, शरीर और मेरे बीच में ये जो आदान प्रदान हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है, कि मैं शरीर को कुछ संकेत देती हूँ, जबी जो भी मेरे लिए महतुपूंड होता है उस बेसिस पर मैं कोई संकेत देती हूँ और शरीर वो करता है यह जो संकेत देना है यह एक तरह से एक सूचना है जो मेरे से शरीर तक पहुँच रही है फिर शरीर में भी बहुत सी घटनाएं घट रही है उसके आधार पर शरीर में भी समवेदना उठ रही है जिस भी समवेदना को मैं महतफून समझती हूँ उसको मैं पढ़ती हूँ तो ये जो समवेदना जिसको मैं पढ़ रही हूँ इस समवेदना भी एक तरह से एक सूचना है तो मेरे और शरीर के बीच में जो आदान-प्रदान हो रहा है वो सिर्फ सूचनाओं का हो रहा है कोई फिजिकल चा कोई भौतिक रसायनिक एक्स्चेंज नहीं हो रहा है कोई वस्तु शरीर से मुझ तक आ रही है ऐसा नहीं समवेदना शरीर में उठ रही है मैं उसको पढ़ रहे हूँ फिर step 3 में हमने ये बहुत important देखने की कोशिश करी कि ये जो संकेत मैं दे रही हूँ संवेदना मैं जो पढ़ रही हूँ इसमें निर्ने कौन ले रहा है मैं या शरीर और फिर हमने ये देखा कि शरीर को संकेत देने का निर्ने तो मेरा है जब भी मुझे कुछ शरीर से काम लेना होता है तो मैं ये निर्ने लेती हूँ कि मुझे शरीर को कुछ संकेत देना है और फिर मैं वो संकेत देती हूँ जो भी संवेदना मैं पढ़ती हूँ वो भी मुझे जो महतवपून लगता है जिस समय महतवपून लगता है उस समय मैं वो समवेदना पढ़ती हूँ तो ये दोनों जो आदान पदान चल रहा है संकेत देना, समवेदना पढ़ना ये सब का निर्मे मैं ले रहे हूँ शरीर में तो बहुत सी समवेदनाय उठ रही है ये काफी सारे एक्जामपल्स हम लोग ले रहते हैं पिछले दो तीन दिन से तो जैसा भी मैं शरीर को संकेत देऊं वैसा शरीर करता है तो इससे मालूम होता है कि शरीर को मैं एक साधन की तरह प्रयोग कर रही है जो भी मुझे मेरा जो भी निर्नय होता है कब संकेत देना कब संवेदना पढ़ना ये सब मेरे उपर निर्पर है शरीर में तो बहुत कुछ हो रहा है संवेदनाय हो रही है मुझे क्या महत्पून लगता है किस समय महत्पून लगता है उस समय मैं उसको पढ़ती हूँ या नहीं पढ़ती हूँ और जो भी फिर मैं संकेत देती हूँ शरीर फिर वैसा करता है तो शरीर इतरह से मेरा साधन हुआ जो भी मुझे काम लेना है बाहर से बाहर के बारे में कुछ सूचना चाहिए मुझे कुछ भी जो भी इंटरेक्शन है किसी के विखार के साथ में किसी के अपने संबंधों में किसी से बात्चीत करनी है जो भी हो तो कैसे करेंगे तो शरीर के दवारा शरीर को एक साधन की तरह प्रयोग करते हूँ तो इसमें पूरा जो हमने कल भी बात कर रही थी और दो-तिन दिन से कर भी रहे हैं कि मैं ही दृष्टा हूँ, मैं ही देखता हूँ, सम्वेदना है उठ रही हैं, अभी आप देख रहे हों शायद अगर आपके यहां खिड़की है, बाहर देख रहे हैं या किसी कमरे में बैठे हैं, परदे लगे हैं, शायद लैंप हो, टेबल हो, चेयर हो, बहुत सी चीज़ें होते हैं रूम में अब इन सब का जो एक इमेज है, वो अपनी आग के उपर बन रहा है, इससे कुछ सम्वेदना उठ रही है मैं किस पर ध्यान देती हूँ, यह मेरे उपर निर्भर है, वो मेरा निर्ने है, देख कौन रहा है, मैं देख रही हूँ सम्वेदना कहां उठ रही है, शरीर में उठ रही है, इसकी भी बात काफी विस्तार से हुई थी तो यानि कि दृष्टा मैं साधन शरीर, आँखें साधन, शरीर का एक भाग, and so on सारी सम्वेदनाओं के लिए हम देखेंगे, कि शरीर एक साधन के तौर पर हमारे लिए काम कर रहा है और हम उससे काम ले रहे हैं, सम्वेदना अपने हिसाब से जब हमें जो महत्पून लगता है वो पढ़ते हैं, और उसी हिसाब से संकेत देते हैं तो तुरिष्टा मैं, देखने वाला मैं, करता भी मैं, जो भी निर्ने लेना है, संकेत क्या देना है, संवेतना कौन सी पढ़नी है, वो मैं चूज करती हूँ, रिसाइट करती हूँ, निर्ने मेरा होता है, तो करता मैं, और भूगता भी मैं, जैसे हम ने मिठाई खाने का ना हमारे मन में आया तो हमने शरीर को कहा उठो चलो मिठाई मूँ में डालो और जब डाला तो शरीर में कुछ संवेर ना हुई और आगे हम देखेंगे कि उसके आगे क्या प्रोसेस हुआ लेकिन अल्टिमेटली मेरे अंदर क्या चल रहा है जैना मैं क्या उसको अर्थ दे रहे हूं उसके बेसिस पर मैं सुखी-दुखी होती रहती हूं तो भोग मैं रही हूं सुखी मैं हो रही हूं मैंने कुछ मीठा खाया जो मुझे पसंद है तो सुखी कौन हो रहा है? शरीर हो रहा है? खुशी किसको हो रही है? शरीर को हो रही है? मुझे हो रही है. यह सब हम लोग ने काफी इस तार से इन सब बातों पर बात की थी. स्टेप फॉर में हम यह देखने का प्रयास कर रहे थे कि मैं शरीर से अलग हूँ. तो जब हम समवेदनाओं को पढ़ते हैं, हमने यह प्रयास किया देखने का कि मैं समवेदना के अंदर नहीं हूँ. मैं समवेदना में नहीं हूँ. मैं समवेदना भी नहीं हूँ. मैं समवे प्रीफले हम लोगों ने इस पर टुच किया था कि ये जो समवेदनाएं उठ रही है शरीर में इनका जो सोर्स है इसमवेदनाओं का क्या स्तुर्वत क्या है कहां से उत्पन हो रही है वो तो शरीर मेरे है लेकिन इनका सोर्स क्या है तो चार सोर्सिस की हमने बात करी थी एक वो कि जब हम दूसरे के साथ कुछ वेवार कर रहे हैं उस वेवार के तहर जैसे दूसरे ने कुछ कहा या स्पर्श हुआ कुछ दूसरे ने मुझे हाथ लगाया या ना वेवार में मैंने देखा दूसरे ने मुझे नमस्ते करी अब इन सब में क्या हो रहा है इस सब के कारण शरीर में कुछ सम्वेदना उठ रही है उसका प्रभाव हो रहा है ना मेरे शरीर के उपर तो उसके तहट शरीर में कोई सम्वेदना उठ रही है ये एक स्तुरूत हो सकता है फिर ये तो हो गया औरों के वेवहार के कारण बाहर की जो परिस्तिती है मौसम कैसा है खाना रखा हुआ है उसकी कुछ गंध है उसका प्रभाव शरीर पर पढ़ रहा है कोई समवेदना उठ रही है ये सब जो है तो बाहर की क्या परिस्तिती है क्या भौतिक रासायनी घटना घट रही है ठंडी है, गर्मी है, बारिश है इन सब का भी प्रभाव मेरे शरीर तक पहुँचता है और उसके तहट भी शरीर में कोई समवेदना उठती है तीसरा स्तृत जो हम लोगों ने जिसकी बात करी शरीर में भी बहुत कुछ घट रहा है हमने खाना खाया, खाना पच्चरा है खुन दौड रहा है हमारे ब्लड वेसल्स में सर्किलीर्शन हो रहा है दिल की धड़कन है, सांस चल रही है बहुत कुछ हो रहा है तो इन सबसे भी शरीर में कोई समवेदना होती रहती है वो भी एक स्तृत हो सकता है और एक फोर्ट स्तृत जिसकी हम बात कर रहे थे अभी इंगलिश सत्र में भी इसकी बात हो रहे थी कि मेरे अंदर कुछ भाव विचार है मेरे अंदर तो चली रहा है कुछ ना कुछ उसका भी प्रभाव मेरे शरीर पर पड़ता है और उससे भी कुछ समवेदना उठ सकती है तो ये चार्ज त्रोत थे जिसकी बात कल भी हमने करी थी यही हमारा ग्रहकार्य भी था assignment में mostly यह देखना था कि जो भी समवेदना हम पढ़ रहे हैं शरीर में उसका source क्या है वो कहां से आ रही है बस इतना अगर हम देखें तो आगे की बाते हम आगे कर सकते हैं आगे कैसे हम अर्थ दे रहे हैं क्या कर रहे हैं वो सब बातें आगे होंगी यह step 5 एक बहुत मेंद्पून step है जिससे के अगर हम इसको अच्छे से कर लेंगे तो बहुत सी clarity बनेगी इसके बारे में यह पूरा जो अदान प्रदान हो रहा है और कैसे हम सुकी दुकी होते हैं इस सब को थोड़ा बारिकी से देखेंगे इस step में तो अभी के लिए जो यह बात हुई थी so far इसमें हम जो भी समवेदना उठ रही है उसको देख पा रहे हैं और उसका क्या स्त्रोत है इस बात को देख पा रहे हैं क्या आप चैक बॉक्स में इसको रिस्पॉंड कर सकते हैं हम इसे जो भी इसको देख पा रहे हैं कि समवेदना उठ रही हैं उनको पढ़ पा रहे हैं और वो कहां से उत्पन हो रही है मतलब उसका source क्या है यह चार जो हमने sources की बात करी उनमें से कौन से source से हो रहा है यह हम देख पा रहे हैं यह बढ़िया बहुत से लोग कह रहे हैं तो हम आपका यह observation लेना चाहेंगे अभी ताकि सब को भी जिनको नहीं भी दिख रहा हो उनको थोड़ी और clarity होगी तो आप अपना hand raise कर सकते हैं और जो भी आपने observation किया होगा कल कोई भी observe मतलब अपनी observation रखना चाहेंगे तो hand raise कर दीजे बहुत बात करते हैं जिकी सभी को नमस्ते जिदी यह जो अभी चार चीजे हैं उसके source के बार भी पूश आई हो जो पहला जो है कि बाहर से जो sound या lights जो आरे तो शेरीन में जो सवेदना हो जो उसको देखना है तो मैं उसको भी देख पाया कि जैसे जड़ से कोई light आ जाता है तो आके चौण जाती है तो उसको मैं देख पाया कि जैसे कि तो उसके लाइट से आंगे चोगदे दिए ढहता है जैसे भी सांद में किसी का हौर आ जाता है तो जो कान की जो बढ़दे है तो उसमें भी थोड़ सा समझ में आता है कि यह तेज आवाज आ रही है तो दो चीज़ को मैं पहले संदर में रखना चाहूंगा दूसरे इसमें जो है जिसमें हम कहते है कि कोई बाहर की परिसे बहुत दिक रासा नहीं तो जैसे जब इसके पहले में रूम में था में तो जो वहां का जो जोटाएट अब अब दर में बंब इसको मैं अपने शेरिज के स्कीन पर उसको में सुथ कर रहा था तो कूंज देख दखता है कि अब जोग रही है तो जो चीजे वह जो चैज प्रश्च आप जो तो चुक्य इन दिनों तो शुट सब्सक्राब है कुछ तो मैं जब देख रहा हैं तो चैज जो है जो है वो थोड़ सा उपर नीची कुछ हो रहा है तो तो बिजे तो सब्सक्राइब ने पढ़ा था कि पुछ गणबड़े प चैज चल रहा था तो उसमें हम लोग सब ने फायन ट्रेश के थे और मैं सोच रहा था कि मेरा अभी नंबर आएंगा तो मैं बात रहूं तो उसमें देख रहा था है कि कि मेरा नंबर आया गया मैं देख रहा था कि मेरे स्प्रीड में बड़त्री हो गई है तो इसको मैं देख रहा था और यह अभी जो बहुत देखने वाला उसको देखने वाला उसको समझने वाला इस पात को रखा यह चारूं स्ट्रोथ से हम कैसे हमारे सरीर में संवेद्ना उत्पन होती है और फिर हम उसको पढ़ पाते हैं बहुत अच्छा अलो नमस्ते नमस्ते सभी को इसको मैं अच्छिली मैं एक जस्ट इंसरेंट से यह जडर करना चाहता हूं कल का सुप्ता है तो हिर में काम करता है तो अधिए तर में कंम करता है तो देखा की अधिक शन्में के वही बगए और नियुक्त से होता है कि हम लोग अपने लोगों का थाल पूछते ही हैं वैने कुछे हैं पोछें लोगों का हैं मैं कूछ था है गार अब कुछा था गार्फ official चैनल का था कि क्या हूं से गुजरे काम करते सम्यजörtु थो फिर उंको देखके से मेरे अंकम काम कर तरह देती तो एक तो यह बात थिर उंको प्रतिपना मेरे आंकम है ले delivered मतलब वी अपने वासे से तलेगा, मैं अभी अपने कामने दिली लग गया, बट देन में अंदर एक रियक्षिन इसका हो गई, कि कि उनका तु बिवेर ऐसा है, वैसा है, और अल्रीटी, मतलब सही निए, सही नहीं लग रहा है, तो यह मतलब मैं गरेक्ली देख पाया, जिए इस पराएल अवं हो कि अपने आप को में लग रहा है, अपने आप पो कि अर्यारीक ऐसे सब्सक्राइब छूचमास से छिए कि तरफ मैंकी में लुट शचमने तूरस hon में अपने भी युट पेया कि आपकतश्व बट बरहाँ, बाद दो बूनों जो इंसके रूसे के करके थोड़ा पताएंगे कि अभी पूरा प्रोसेस जो है क्या हुआ वह बहुत अच्छा है कि आप देख पा रहे हैं यह सब लेकिन अभी क्या बात हो रही है अगर उसको थोड़ा सा ना सप्रेट करके उसी पर बात करेंगे थोड़ा सा तो जादा क्लियर होगा सबके लिए कि जैसे समवेदना उठी यह कहां से उठी उसका बस थोड़ा थोड़ा बता दीजिए तो लोगों के लिए थी क्लारेटी तो मैं आइसा सही संस्कार में रंदर नहीं बना हुआ था जो की जो की सही भाव मेरे अंदर हमेशा बना रहा है तो सही भाव मेरे अंदर हमेशा बना रहा जिसकी रिए मतला मेरे बौड़ी पे भी जो साइको समेटिक बोलते हैं इसको वो रेक्शन में बहुत जल्दी आ गया मेरे बौड़ी पे मैं रिलेश की मेरे अंदर भाव सही बना इससंभेदना के स्ट्रीट अभी हाच पुश्य शुरीट भी अचिच वह शुबही है नहीं मैं कर रहा था सु नहीं मैं टिया तो मैं ने देखा कि छो मॉस्कीटोस वेकरा में दो प्रग रहें को शरीब के आट पर टो अधियों मॉस्कीटो बेड़र लग रहें इस पर ध्यान जाए के समभेदना उठी हमने पड़ी ये कहां से आई इतना इस वजब बॉड़ी जादा अच्छे से समझ में आता है इस पर अच्छे बॉड़ी ये उन्स पर दुड़ी ये अन्सिती इट से उठी हमने समयर्ण वे इस संवीड इस अड़ प्रक्ष्छ्ट से इट दूनी अज बॉड़ी ये वसने एक अटाच से आया लाज़े का अटाच आप दे प्ष्ट अटाच अधाग्ड सहर जब शूड कि वाज़े से ही ते भी कुछ कुछ समेरना उत्रे थी, तो आइटिंक इवाला जो सिटुएशन आउसाइट के जीविए उसकी वज़े से में देख वाया, तो इसके उपर हम तो देर में बात करेंगे सब करेंगे अजी नमस्टे नमस्टे मेरे आवाज आ रही है, जी आ रही है, तो कल मैंने ओपज़र किया, मैं वो टीवी में कारेक्रम देख रहा था, तो वहां से पहले तो मेरी द्रश्टी में जो द्रश्य आ रहा था प्रकाश के सेंसेशन से और वो द्रश्य कोई-कोई आकार ले रहा था और जो आकार के मताबिक दोनी आ रहा था तो में उसके मताबिक वो पूरा द्रश्य का अर्थकटन भी कर पा रहा था इसमें जो जो बाते जो जो वो वेशे नीट था तो जो मुझे टच करती थी वहां में उससे ध्यान के सुन रहा था कहीं वो मेरे कलपना सिल का मेच नहीं हो रही थी तो मेरा ध्यान पटक भी जाता था तो यह इस तरह से बाहर के समय दिना को में पढ़ रहा था मेरे अंदर उसी समय जो पहर का समय था किचन में से कुछ पकरा था उसकी गंद भी आ रही थी कुषके मुताबिक मेरी कलपन सिल्पता में जो पढ़ा था उसके मुताबिक मैंने मेच किया कि कोई किस तरह है क्या यांजन बन रहा हूँ जो यह भी मैने पढ़ा मेरे अंदर पुरुह संसकार थे उसके मुताबिक मैंने अभी उतना जाए अब जैसे आपने देखा ना यह तो यह हुआ पंखा चल रहा था तो इसमें से हवा आ रही थी दिख नहीं रही थी मगर उसका जो स्पर्स उसके अनुभुति मुझे और रही थी तो वह भी में साथ में पढ़ रहा था एक ही पोस्चर में देख रहा था में तो थोड़ी अकड़न हो गई तो सरीच से समयंदना उठी तो पोस्चर बदल दिया तो यह सरीच से समयंदना होई उसने में पढ़ा कि भी अभी पोस्चर बदले गे तो थोड़ा ठीक ठाक लगे तो इस तरह अलग-अलग प्रकार से सम से टिवी में आया तो वो दो तरह से आया प्रकास के प्रकास से आया वो मेरे आखोंने पड़ा कान ने दोनी सुना जो पिचंच आया वो मेरे ग्राणेंद्रिये पड़ा और पंखे से अवा आई वो मेरी जो स्पर्श से हुआ और अंदर से अकडन हुई तो उसका संकेत खु बहुत धन्यवारी ठीक है इस पर थोड़ा आगे बात करेंगे ठीक है कोई बात नहीं सकते हैं आपके शेरी अभी हम क्या करेंगे क्योंकि थोड़ा सा अगर हम यह पूरा देखते हैं कि संवेदना उठ रही है मैं उसको पढ़ रही हूं फिर आगे जो प्रोसेस है अभी उस हट जाएगा तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि एक तस मिनिट हम इस चीज़ को उबजर्व करेंगे कि हमारे शरीर में कुछ संवेदना उठ रही हैं यह कहां से आ रही हैं बस उतना देखना है उसकी वज़े से क्या हो रहा है आगे उस पर अभी नहीं जाएंगे जैसे कि मेरा बच्चा या मेरे स्पाउस कोई आए उन्होंने कुछ कहा तो जब उन्होंने कुछ कहा तो उनके जो कहने का जो ध्वनी थी वो मेरे कानों तक गई मेरे कानों पे पड़ी उसकी वज़े से शरीर में कुछ सम्वेदना हुई जिसको मैंने पढ़ा ये एक सोर्स हो सकता है जो पहली वाला स्टोथ है जिसके हम बात कर रहे थे दूसरे का व्यवाहार इसी तरह बाहर बारिश हो रही है या न हम अगर बाहर है टहल रहे है पानी पड़ा या कमरे में बैठे हैं पंखा चल रहा है पंखा की हवा उसके कारण शरीर पर कुछ प्रभाव पड़ा स्किन पर हमें जो प्रभाव है उसके कारण कुछ सम्वेदना उठी उसको हमने पढ़ा ठीक है यह दूसरा हो गया तीसरा जो स्त्रोत जिसकी हम बात कर रहे थे शरीर में ही कुछ घटना घट रही है और उसको हमने पढ़ा तो जैसे कि अभी जो बात हो रहे थी जो मेंशन किया था किनोंने के शरीर में कुछ अकडन लगी शरीर में कुछ प्रोसेस चल रहा है जिसके तहट शरीर में कुछ समवेदना उठी तो हो सकता है कुछ अकडन है या कुछ खुझली का जो हमें कभी लगता न कोई समवेदना है इस टाइप का तो हमने उस पर ध्यान दिया जुन जुनी हो रही है पैर में तो शरीर में कुछ हो रहा है, उसके कारण कोई समवेदना उठी और उस पर मेरा ध्यान गया. फोर्स जो है मैं कुछ सोच रहे हूँ, उसके कारण चरीर में कोई समवेदना उठी जिस पर मेरा ध्यान गया, जैसे के मुझे किसी चीज का भै हुआ, कोई दृष्य मैंने देखा या कोई बात सुनी या कुछ जो भी हो, उसके कारण या उसके तहद मुझे मेरे अंदर शरीर पर प्रभाव पढ़ा, जैसे के कोई समवेदना उठी, जैसे के अभी बात हो रही थी, दिल की धरकन बढ़ गई, या हातों में पसीना आने लगा, और हम देख पाए कि हमारे अंदर कुछ चल रहा था, और फिर उसके तहद ये प्रभाव पढ़ा शरीर पे, ये जो समवेदना मैंने पढ़ी, फिर मुझे ध्यान आया कि मेरे अंदर जो चल रहा है, उसके कारण ये हुआ, तो ये जो चार स्त्रोथ हैं, इनको थोड़ा अलग-अलग करके ध्यान देके देखेंगे, कि ये कहां से समवेदना उठ रही है, इनका क्या स्त्रोथ है, एक दस मिन हम लोग इसको देखेंगे, मैं अपने आपको मिनुट कर देती हूँ, और फिर हम इस इसको आगे बढ़ाएंगे, आपके अब्जविशन थोड़े और लेंगे, ठीक है, दस मिनिट हो गए है, हम लोग दस मिनिट से इसको अब्ज़र्व कर रहे हैं, कि अपने शरीर में ज लेकिन इसका सोर्स क्या है, स्त्रोत क्या है, बाहर से या शरीर में, शरीर के अंदर से जो चीजें चल रही हैं, जो प्रोसेसे चल रहे हैं उनके तहर, या फिर मेरे अंदर जो चल रहा है उसके तहर, और बाहर से जब हम देखते हैं तो दो पॉसिबल सोर्से हो सकते हैं, एक जब किसी का व्यवाहार हो उसके कारण या फिर बाहर ही जो environment में जो भौतिक रसाइनिक घटनाय घट रही हैं उसके कारण तो अगर आप अपने जो observations हैं उनको share करना चाहें तो अभी share कर सकते हैं अपना हाल देश करेंगे मैं चाहूंगी कि अगर 10th batch के कोई लोग share करेंगे तो अच्छा रहेगा ताकि आपकर जो process exploration का वो और अच्छे से बन पाएं लेकिन हम लोग तो examples देते रहते हैं लेकिन खुद से जब हम खुद के अंदर जहांके वो exercise जो बुला जा रहा है उसका प्रयास करते हैं खुद से देखने का तो फिर वो मानने की बात नहीं रह जाती हम उसको और अच्छे से अपने में देख पाते हैं तो वो process जरूरी है तो अगर आप लोग hand raise करेंगे थोड़ा share करेंगे तो फिर आगे बात हो सकते हैं देदी नमस्कार देदी नमस्ते बताएगे नमस्कार तो यह कापे मुश्किल लगा थो पढ़ना है और उसका अपने अंदर में और उसको आर्थ नहीं देना है कोई तो उससे एक परकार की अंदर में ही बना हुआ था कि वह संवेदना पहले से ही बनी हुई है कि इसको अलग-अलग देखना है पढ़ना है के बल उसको आर्थ नहीं देना है कोई उसको संकेत नह और मेरा पार्ट अलग है तो उस तरह से देखता हूं तो वो एक प्रकार की पहले से सम्वेदना बनी हुई है एक तो यह मेरे को लगा वो जो कलपना में पहले है मतलब जैसे कि इसको अलग-अलग देखना है कि सम शरीर से आने वाली जैसे व्यवार से आने वाली साउंड से या शरीर के अंदर में आपनी जो देखनिक अनग अलग-अलग देखना तो इससका इसी च्छार जो अलग-अलग भाने वीमूंत की मेरेत साइड़ों के नंदर में कुछ ऐसा दवाफ्प बना हुआ है कि आप उसको और्थ ना ना दे या आप उसन पर कुछ संकेत ना क्या रहे हैं शरीत को पर हम यह एक रहे है कि कि जब हम समवेदना कोई पढ़ते हैं तो यह हमारा ध्यान जाए कि यह कहां से आ रही थी समवेदना जो से कि आपने इग्जामपल्स दिये अभी तो अगर मैं कोई उधारन दूं सपोज मुश्किल लग रहा है लेकिन जैसे कि मैं एक इग्जामपल दूं सपोज हम वाक के जा रहे हैं और वाक करते करते या आप अपी रूम में बैठे बैठे या बाहर खड़े हैं तो मौसम जैसा है सपोज बारिश का मौसम है थंडी हवा चल रही है उसके कारद आपको कुछ सम्वेदना आपके शरीर पर कुई किन पर कुछ उसका इंपैक्ट हुआ उसको आपने पढ़ा नोटिस किया तो यह क्या हुआ यह जो हमने सेकेंड सोर्स बोला था ना कोई भौतिक रासा ने गटना गट रही है यह वो सोर्स हुआ पिर चलते चलते सपोज कोई गाड़ी गई और रोड पर कीचर था वो कीचर उचल के आपके हाथ पर आया अब वो जो कीचर उचल के आपके हाथ पर गिरा उससे कुछ सम्वेदना उठी शरीर में तो वो किस कैटेगरी में आएगा अब वो दूसरे का व्यवाहर कोई गाड़ी चला के ले जा रहा था ऐसा यह अब यह जब हुआ तो मैंने देखा मेरे अंदर विरोत का भाव चला पूरा देखो की चड़ो उचाल दिया मेरे उपर और यह सब तो मेरे अंदर चला तो मेरी कल्पना शीलता की वजह से जो मेरे अंदर चल रहा था उसकी वजह से मैंने नोटिस किया कि मेरे हाथों में कुछ कमपन है गुस्से से या इरिटेशन से जैसे ब्लड जाता है एकदम सिर की और फ्लश्ट जैसा फील कर रहा है गर्मी ना मेरे फेस में लग रही है इस टाइप तो यह जो मेरे अंदर कल्पना शीलता चल रही थी फिर इसके कारण यह दूसरी सम्वेदना उठी ठीक है यह ठीक है तो अब अब बचा है जिसके हमने अब ही बात नहीं करी कि शरीर में कोई घटना घट रही है उसके तहट भी शरीर में सम्वेदना उठ रही है इतने में मुझे ध्यान आया कि मेरे अंदर Street में कुछ ऐसी सम्वेदना उठ रही है जिसको मैं अर्थिदिया भूक लग रही है तो मैंने पढ़ा तो यह प्रोसेस तो इंसिडेंट जो हुआ उससे अन्रिलेटेड था यह अपने अंदर समय हो गया करके यह प्यास लग रही है यह समवेदना उठी शरीर में और इस पर मेरा ध्यान गया तो यह एक एक्जाम्पल हो गया ब समारत देखने की बारी की और बढ़ेगी इसलिए बात है अपने आप तो रोकना नहीं है तो यह दिखता है लेकिन यह ओवरलैप हो जा रही है जैसे कि अभी जैसे मैंने भी जो उधारन दिया ना एक चीज से समवेदना उठी उसके कारण मेरे अंदर कुछ चला उसके कार तो यह भी एक तरह से ओवरलाइप है लेकिन हम उसको क्लारिटी के साथ देखने का प्रयास करें कि कहां से यह समवेदना अब कहां से उठी ऐसा ठीक है और देखते जाएंगे तो बारी की और अच्छे से दिखेंगी थैंक यू जी नमस्ते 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 जी रहूओ यहीं हम भी सेर करना चाहते हैं जो समवेदन का जो शुरोत है वो तो सभी दिखता है जो बाहर से वेपार कारिया किसी का हुआ या कोई अब बाहर से गर्मी है मौसम है ऐसा या अपने सरीर में कुछ हो रहा है या कल्पनाशिल्टा में कोई प्रॉब्लम है ने भी जो अब अब sprint 맞को है प्रॉडलक टा सभी दौब्लम है कि दीनों चीज से अभी परीशानी रiğक नंगी मंद अभी नयगे कुछ गई जो और वे ट्रमी सुछ हो गई तो उससे परीशानी हो गई या अभी अपने अंदरMr. य наж Medium वर्काउट करने के लिए अभी गई रह गया है वही द में जो तीनों में है वर्क आउट उसी पर खरना है कि उससे वो प्रभावित होने वाली चीज जो है अच्छा एक में अरी गुड़िया भी कुछ कह रही है जल्दी खतम करो मैं अब इससे पराई करने जाते हूं और में को आप अच्छी से बोलेगा जो एक आप आप जो कह रही है न एक कुछ औरेशन के हमें यह दिखाई देता है कुछ इसमें तेशन था आपका कुछ प्रशन था नहीं उसको लेकर के कुछ प्रस नहीं था वही मैं शेयर करना चाहती थी अभी हम लोग दो दिन से इसी को ओपेन कर रहे हैं कि सम्वेधन का जो हमारे पास सुरोत है तो वही मैं क्या रही थी अभी शुरू में भी इंग्लिश वाले सेशन में भी और हुंदी वाले सेशन में भी आपने पुछा था कि मतलब हमें यह चीज दिखाई देता है यह नहीं देता है उसी को मैं दिदी जसके सेयर करना जाती कि यह चीज़ देखने में सक्षम हूँ कम जो है सो वह ढूंसी वाले करना है कि बाहर से बेभार कारी हुक सी का हो रहा उससे उस पर रवावित होना या उस पर दुख़ी सुखी होने निर्णा है वह निर्णा है मैं उससे कैसे बिना प्रवावित हुए है अपने आपको है इसमें से हम जो एक फर्स्ट वाला जो है ना दूसरे मनुश्य का वेवहार इस पर गौर करेंगे आज के लिए आज पूरा दिन दूसरे के साथ जब बातचीत होती है बोलचाल में शरीर पे जो ना जब दूसरा कुछ संकेत देता है किसी ने नमस्ते हाथ जोड़े किसी ने कुछ कहा किसी ने जोड़ से चिला दिया जो भी हो उसके कारण जो शरीर पर प्रभाव पढ़ता है उसके कारण जो संवेदना उठती है उस पर हमारा ध्यान जाए आज पूरा दिन और फिर इस पर कल बात होगी सिरफ इस पर के दूसरे का जो व्यवहार हो रहा है उसके कारण जो प्रभाव पढ़ रहा है और जो संवेदना उठती है और फिर उसके आगे भी थोड़ा हमारे अंदर क्या चला या जो भी है वो सब भी हम बता सकते हैं बट ये स्त्रोत इस पर थोड़ा ध्यान देंगे आज पूरा देंगे तो समय तो हो गया है अभी के लिए आज के लिए इतना ही है कल हम थोड़ा इसको और अच्छे से डिटेलिंग करेंगे इसकी और आपके डिसकेशन आपके अब्जर्वेशन भी लेंगे जी दी बहुत बहुत धन्यवाद आज की पूरी सच्चा और हमारा ध्यान देनायम के लिए सबी पार्टिसेपेंटिस का भी धन्यवाद